नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Farhan Rasheed. दोस्तों, आज मैं कुछ अपडेट आप लोगों के सामने रखने के लिए सोच ही रहा था और आने वाले 2023 कर्नाटका में जो इलेक्शंस होने वाले हैं उस पे रिसर्च जब कर रहा था तो मुझे नज़र जो है CM Faiz साहब के ऊपर पड़ी। अब ये CM Faiz कौन है ये तो मुझे आज मालूमात हुई है। जब मैं मीडिया में होकर के सोशल मीडिया में तकरीबन पाँच सालों से खासकर ये पॉलिटिक्स के बारे में बात करते करते गुजर गए हैं और ये CM Faiz कौन है और CM Faiz का चेहरा जो है मैंने आज देखा है। बड़ा ताज्जुब लगा कुछ वीडियोस और इंटरव्यूज देख के कि CM Faiz जो है ये भी जो है कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स में हैं। अब बाकी का तो मुझे पता नहीं कि ग्राउंड लेवल में इन्होंने कितना जो है काम किया है, जो भी है मैं फैक्ट बात करूंगा। अब बात यह है कि इसके बावजूद मैं बता रहा हूं ना कि मतलब पॉलिटिक्स के कंटेंट को बनाते बनाते मुझे पांच साल की एक्सपीरियंस हो गई, लेकिन CM Faiz का मैंने चेहरा ना देखा है ना मैं इनको जानता हूं, ये कौन है मैं वो भी नहीं जानता था, आज जान गया हूं, उसके बारे में बात करते हैं। <clears throat> इसके बावजूद ये जो है इन्होंने जो है एमएलए कैंडिडेट JDS के उम्मीदवार बनने का ऐलान किया है। बीदर के एक एरिया में जो है Humnabad असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से ये लड़ने वाले हैं। <clears throat> बात दरअसल ये है कि पॉइंट पर आता हूं। सबसे पहले ये CM Faiz कौन है? CM Faiz हमारे JDS के प्रेसिडेंट, JDS के सदर, कर्नाटका के, सॉरी कर्नाटका JDS के सदर जो है CM Ibrahim साहब के फर्जंद है। और CM Ibrahim साहब ने जो है इनके इंटरव्यू से मुझे पता चला कि कभी भी इनके फैमिली को पॉलिटिक्स में ज्यादा एनकरेज नहीं किया था। <coughs> अब ये वॉलंटरीली खुद जो है पॉलिटिक्स में एंटर हो रहे हैं, ये मुझे पता चला। और साथ के साथ CM Faiz की जो ओरिजिनल पहचान है इनके वालिद के अलावा वो ये कि he is an educationist.
ये एक, एक बहुत बड़ी एजुकेशन इंस्टीट्यूट चलाते हैं और इनके कुछ कारोबार भी हैं बेंगलुरु में, मशहूर है एच के बी के इंस्टीट्यूट्स के नाम, ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स के नाम से मशहूर हैं। और जो है इनके इंटरव्यू से मुझे ये भी पता चला कि सालाना पंद्रह हजार ग्रेजुएट्स इनके इंस्टीट्यूशन से निकल कर आते हैं। बहुत अच्छी बात है। He is an educationist and he is coming uh, as an JDS candidate, that too from a remote area which is not focused, that is from Bidar, Humnabad, जो हैदराबाद कर्नाटका रीजन में आता है। हैदराबाद से तकरीबन एक, 120 किलोमीटर की दूरी पे है। अनफोकस्ड एरिया है वैसे बीदर। तो अब इनके बारे में जो है सबसे बड़ी बात तो यह है कि क्या ये जीत पाएंगे, क्योंकि सबसे बड़ी बात तो यह है कि चेहरा तो मैंने आज देखा है, मीडिया में होने के बावजूद मैंने चेहरा आज देखा है। अब हो सकता है कि इनके फादर, <clears throat> इनके वालिद साहब जो है सीएम इब्राहिम साहब का, उनका भी जो है कुछ वेटेज पड़ेगा, क्योंकि हैदराबाद कर्नाटका रीजन में उनका बहुत बड़ा जो है नाम है। और इलेक्शन अगर जीतना है, चाहे वो कांग्रेस हो या जेडीएस हो, हैदराबाद कर्नाटका रीजन में थोड़ा बहुत सीएम इब्राहिम साहब के जो है बयानात जो है या उनके एफर्ट्स जो है, उनके कनेक्शंस जो है वो सपोर्ट करते हैं। अगर सीएम इब्राहिम साहब रहे रहते हैं, कैंपेनिंग में एक्टिव रहते हैं और वहां के जो लोकल एमएलए कैंडिडेट्स रहते हैं, हैदराबाद कर्नाटका रीजन की बात कर रहा हूं मैं, सिर्फ अहमदाबाद की नहीं कह रहा हूं, एंटायर हैदराबाद कर्नाटका रीजन में सीएम इब्राहिम साहब का रोल ऐसा है कि अगर वो किसी भी एमएलए कैंडिडेट के साथ खड़े हो जाते हैं, उनको कैंपेनिंग में सपोर्ट करते हैं, तो वो जीत जाता है। ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है जहां पे ये सोच सकते हैं कि CM Faiz साहब जो है वहां के अहमदाबाद से एमएलए बनकर आ सकते हैं। अब ये तो थोड़ा ही वेटेज देगा। अब जो एमएलए सीट के एमएलए कैंडिडेट्स के लिए जो भी आज तक सीएम इब्राहिम साहब करते आए हैं, वो कैंडिडेट्स का थोड़ा तो उनका ग्राउंड था, लोग उनको पहचानते थे, बट <clears throat> जो है यहाँ पे CM Faiz साहब जो है सडनली आए हैं और पिछले एक लग रहा है कि मुझे एक छह सात महीनों से वो ग्राउंड पे काम कर रहे हैं। और इंटरव्यू में मुझे ये भी पता चला कि <clears throat> अहमदाबाद में, क्योंकि वो वहां के कैंडिडेट बनने जा रहे हैं, वहां के लीडर बनना चाहते हैं, वो अहमदाबाद के लिए कुछ करना चाहते हैं, वहां पे अपना कारोबार खोलने जा रहे हैं। उससे भी बड़ी बात तो यह है कि वो एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन बहुत जल्द हाल ही में खोलने वाले हैं, इनॉग्रेट करने वाले हैं।
ये तो इन्होंने जो है ऐलान कर दिया, वो बहुत अच्छी बात है, वेलकम है। अब इस पे भी थोड़ा जो है जो है असर पड़ेगा पब्लिक के ऊपर, ये एक वो हो गया। दूसरा जो है वहां से ये भी मुझे पता चला कि बीदर में Humnabad जो है बेंगलुरु से 700 किलोमीटर है और हैदराबाद जो है तकरीबन 120 किलोमीटर है। तो हर चीज के लिए इनको हैदराबाद जाना पड़ता है, बेंगलुरु नहीं जा सकते। और Humnabad को जो है फोकस नहीं किया है, चाहे वो कांग्रेस का एमएलए बना है या बीजेपी का, वो सेकेंडरी है। वैसे तो कांग्रेस ही जो है पिछले 15 साल से वहां पे जीतती आ रही है इस एरिया में। अब बात आती है कि <clears throat> ये तो है ठीक है, लेकिन डेवलपमेंट ना होने की वजह से अगर ये डेवलपमेंट का स्ट्रांग कॉन्फिडेंस देते हैं और पब्लिक अगर जो है इनका जो है कॉन्फिडेंस को देख करके इनके ऊपर भरोसा करेगी तो हो सकता है थोड़ा बहुत चांसेस हैं कि अगर ये जीत नहीं पाए तो बहुत ही कम मार्जिन से ये हारेंगे। ये मुझे जो है मोटा मोटा समझ में आया, क्योंकि आज की जो जनता है, जो पब्लिक है, वो एजुकेटेड है, थोड़ा बहुत चालाक हो गई है। ये पहले के जैसा जो है आ, लोगों के झांसों में या बयानात पे नहीं आती है, ये फैक्ट्स और फिगर्स के ऊपर जाती है। थोड़ा आज की जनरेशन जो है अलग ही सोचती है और आज सोशल मीडिया आ गया है, सोशल मीडिया में हर चीज जो है किसी की भी जो है चड्डी उतार देती है, किसी को भी जो है राजा का मुकुट पहना के जो है घोड़े पे चढ़ा देती है। ये सोशल मीडिया की दुनिया है, तो लोग तो जो है देख ही रहे हैं। अब देखना है कि CM Faiz जो है वहां के एमएलए बनेंगे या नहीं बनेंगे, ये देखना पड़ेगा। हाँ, एक बात है, अगर CM Faiz साहब ये मेरा वीडियो देख रहे हैं, अगर आप तक ये मेरा वीडियो पहुंचा है तो आपको छोटी मोटी जो है एडवाइजेस है मेरे तरफ से। सबसे पहली पॉइंट तो जो है, आपने जितने भी पॉइंट्स उठाए जो जरूरत है उस एरिया के लिए, बहुत सारी पॉइंट जो है वहां की जरूरत है, उसमें दम है, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बात यह है कि आपकी बात जो करने का अंदाजा है और आपकी बात का जो वजन है वो नहीं है, उसमें कॉन्फिडेंस जो है नजर नहीं आ रहा। जितने भी आप टीवी पे इंटरव्यूज दिए हैं और यूट्यूब पर इंटरव्यूज दिए हैं, <clears throat> उससे साफ लग रहा है कि आप जो है जनता के सामने अगर जा रहे हैं तो आपकी आवाज जो है वो में जो है वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है जो आप करना चाहते हैं। आपके दिल में तो है, आप करना चाहते हैं, क्योंकि आप वो इंसान हैं जो सीएम इब्राहिम जैसे शख्सियत जो आ, के फर्जंद हैं, तो आप जो है उनके क्वालिटीज जो है वो अगर लाना चाहते हैं तो बहुत आपको मेहनत करनी पड़ेगी अगले 2-3 महीने के लिए। ये बहुत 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 जो है जरूरत है। देखिए, मेजर चीजें जो है वो तो फैक्ट है कि आप जो लाना चाहते हैं, जो बदलाव करना चाहते हैं, जो कमिटमेंट दे रहे हो, वो शायद आप कर दे, लेकिन वो जो करने वाले हैं, वो जो आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, वो लोगों तक जाके आप जो वो बात बताना चाह रहे हैं, जो प्रचार करना चाह रहे हैं, जो कैंपेन करना चाह रहे हैं, तो उस समय आपकी आवाज में दम होना बहुत जरूरी है। और दूसरा पॉइंट मैंने जो है नोटिस किया है, आप लैंग्वेज जब यूज कर रहे हैं तो आप कंफर्टेबल से नहीं लग रहे हैं, ना उर्दू में ना कन्नड़ा में। इससे ये समझ में आया है कि आपका बैकग्राउंड जो है, आप एक एजुकेशनिस्ट हैं। Because of that you more comfortable in English, what I understood. The problem is most of the people are unable to speak English. The reason is they think in their own mother tongue. For example, if I think in Urdu, then my English will be worst. So mother tongue influence may not be there in your English. Now you have to reverse it. Now you have to reverse it. So when you're speaking in Urdu or in Hindi, you really have to, you know, focus on this. You have to work out on this. You may not be comfortable while speaking to a media channel or on the mic. आपको जो है जब उर्दू पे बात कर रहे हैं तो उर्दू की जबान को जो है बहुत अच्छे से पकड़ होना चाहिए। या तो शुद्ध हिंदी बोलिए, या तो हिंदी को मजबूत पकड़े, या तो उर्दू को मजबूत पकड़े, लेकिन अगर आप उसको जो है पेंडुलम की तरह बनाएंगे तो आपकी बात में जो है कॉन्फिडेंस और वजन नहीं आएगा। उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आ रही है। आप जो है कुछ कन्नड़ा के लफ्ज यूज कर रहे हैं, कुछ हिंदी के लफ्ज यूज कर रहे हैं, कुछ उर्दू के लफ्ज यूज कर रहे हैं, कुछ इंग्लिश के यूज कर रहे हैं, उससे जो है उसमें आपको वो कॉन्फिडेंस और वजन आपके अंदर से नहीं आ रही है, दिल से आवाज नहीं आ रही है। ये आपको जो है थोड़ा फोकस करना चाहिए। आप जीतेंगे नहीं जीतेंगे वो वक्त बताएगा, पब्लिक क्या चाहेगी, लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी भी जो है वक्त है, क्योंकि अगर आप एक आम आदमी होते, सीएम इब्राहिम साहब के फर्जंद नहीं होते, तो मैं पहले ही रूल आउट कर देता कि ये कहाँ, ये अपना डिपॉजिट भी नहीं बचा पाएंगे, सीधे सीधे ये मैं बता देता। लेकिन ऐसा नहीं है, मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप अगर हार भी गए तो बहुत ही कम वोटों से हारेंगे, टफ फाइट होगी, लेकिन थोड़ा आपको वर्कआउट करना पड़ेगा। <clears throat> जब आप कनाडा में बात कर रहे हैं तो कनाडा में भी सेम इश्यूज आ रहे हैं कि आप जो है वो कॉन्फिडेंस जो है कनाडा में नहीं ला पा रहे। जैसे आपके वालिद साहब जो कन्नड़ा में बात करते हैं तो ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡುವಾಗ ಆ ನಿಮ್ಮ ಭಾಷೆ ಮೇಲೆ ಅದು <coughs> ಏನ್ ಹೇಳ್ತೇವೆ, ಆ ವೇಟೇಜ್ ಇದೆಯಲ್ಲ ಅದು ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್. ಇವಾಗ ನಾನು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ, ನಾನು ಕರ್ನಾಟಕದವನೇ. ಇವಾಗ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ನಾನು ಇಲ್ಲ, ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಒಂದು ಐದು ವರ್ಷದಿಂದ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ, ಆ ಮಧ್ಯದಲ್ಲೂ ಒಂದು ಹತ್ತು ವರ್ಷ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಇರ್ಲಿಲ್ಲ, ಆದ್ರೂ ನಾನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸೊ ಆ ಟಂಗ್ ಇದೆಯಲ್ಲ ಅದನ್ನ ಕಾನ್ಫಿಡೆನ್ಸ್ ಆಗಿ ಮಾತಾಡೋದು ತುಂಬಾ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್.
ಒಂದು ಲೀಡರ್ಗೆ. आप जब भी बात करेंगे एक वजन के साथ बात करेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट आपको बदलाव लाना चाहिए। बाकी का जो चीजें हैं, मुझे पॉलिटिक्स आपको सिखाने की जरूरत नहीं है। आपके वालिद साहब इसमें माहिर हैं, <clears throat> वो चाणक्य हैं, वो गुजरी की ट्रेन को जब भारत क्या बोलते हैं उसको आ, वंदे भारत एक्सप्रेस बना सकते हैं और बनाने की कोशिश में लगे हैं, तो क्यों नहीं आपको एमएलए बनाएंगे बीदर के Humnabad असेंबली सीट से। तो उनका जो है असर तो पड़ेगा ही आपके ऊपर, और खून तो खून है, आप सीएम इब्राहिम साहब का खून है, जाहिर सी बात है कि कुछ तो दम होगी तभी तो आप जो है ये आ, मतलब ओपनली आके बता रहे हैं, बयानात दे रहे हैं कि मैं अगर मुझे पार्टी अगर मुझे मौका देगी और पब्लिक अगर चाहेगी कि मैं खड़ा हूं और मैं जीतने की कोशिश करूंगा और ये ये बदलाव लाऊंगा, ये ये बोलना ही एक जो है बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस है, वो भी इंपॉर्टेंट है। ये हिम्मत भी, अगर आप उतने बड़े एजुकेशनिस्ट होके, इतने बड़े कारोबारी होके, उसमें भी आप एक नामदार जो है पॉलिटिशियंस के फर्जंद होके जो है इतना तो गलती नहीं करोगे कि डिपॉजिट भी आप जो है रिकवर नहीं कर पाएंगे और आप बुरी तरीके से हारेंगे, ये तो नहीं होगा ना। तो जाहिर सी बात है कैलकुलेशन किया होगा आपने, तो तभी आप जो है मैदान में उतर रहे हैं। तो आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। और कुछ भी सपोर्ट चाहिए Farhan Rasheed digital YouTube channel से, आप जो है स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा हमारा गूगल पे और फोन पे का नंबर, उसमें सपोर्ट करिए और हमारे से सपोर्ट ले सकते हैं। Thank you. और दर्शकों से मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को प्लीज शेयर करना मत भूलेगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.